प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो फाइनली आप लोगों का SSC CGL का 17 सितंबर का ऑल शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है। 17 सितंबर ऑल शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो SSC CGL के जो भी मैंने आपको प्रैक्टिस सेट अभी तक कराए हैं, ज़्यादातर जो क्वेश्चन है हमारे प्रैक्टिस सेट से पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि भूपेन हजारिका किस राज्य से संबंधित हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको अपने प्रैक्टिस सेट में कराया था। तो भूपेन हजारिका जो हैं, इनका संबंध असम राज्य से है। कहाँ से है? असम से। अगर आप भूपेन हजारिका की बात करें तो 2012 में इन्हें भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया और 2019 में इन्हें मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार और भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अगर आपसे मान लीजिए पूछ लिया कि भूपेन हजारिका ने दिसंबर 1998 से दिसंबर 2030 तक संगीत नाटक अकादमी के अध्यक्ष का पदवी संभाला है, तो अगर मान लीजिए आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भूपेन हजारिका ने दिसंबर 1998 से दिसंबर 2003 तक किस के अध्यक्ष पद का पदभार संभाला है, किस अकादमी का? संगीत नाटक अकादमी का। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। भूपेन हजारिका सेतु, जिसे ढोला शादिया पुल भी कहा जाता है, ये कहां पर स्थित है? ये असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भूपेन हजारिका सेतु इसे क्या कहा जाता है, इसे ढोला शादिया पुल भी कहा जाता है और ये किस प्रदेश को जोड़ता है, ये भी प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है। तो ये असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। भारत के भूपेन हजारिका बहुमुखी संगीतकारों में से हिंदी फिल्म रुदाली के लिए सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशक का राष्ट्रीय पुरस्कार इन्होंने जीता था और ब्रह्मपुत्र के कवि के रूप में भी जाना जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भूपेन हजारिका ने किस फिल्म के लिए सर्व सर्वश्रेष्ठ संगीत निर्देशक का राष्ट्रीय पुरस्कार जीता था, फिल्म फिल्म रुदाली के लिए इन्होंने ये पुरस्कार जीता था और इन्हें ब्रह्मपुत्र के कवि के रूप में भी जाना जाता है। यानी एक तीर से दो निशान, एक तीर से दो निशान आप लगाए हैं, दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ब्रह्मपुत्र के कवि के रूप में किन्हें जाना जाता है, भूपेन हजारिका को जाना जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। 2019 में भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले भूपेन हजारिका का संबंध किस क्षेत्र से है, यह भी प्रश्न आपसे पेपर में पूछा जा सकता है। 2019 में भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले भूपेन हजारिका का संबंध संगीत क्षेत्र से है, यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था बाबर का उत्तराधिकारी कौन था। यह भी प्रश्न मैंने आपको अपने प्रैक्टिस सेट में कराया था। बाबर का उत्तराधिकारी कौन था? हुमायूं। कौन था? हुमायूं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। बाबर की अगर हम बात करें तो बाबर ने पश्चिम से पहली बार भारत में पंजाब में प्रवेश किया था। अगर आपसे पेपर में प्रश्न पूछ लिया जाए कि बाबर ने भारत में कहां से प्रवेश किया था, तो बाबर ने भारत में पश्चिम से पहली बार पंजाब में प्रवेश किया था। अच्छा, मुगल साम्राज्य का, मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? यह भी प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है। तो मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बाबर था। बाबर का असली नाम क्या था? तो बाबर का असली नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद। यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, बाबर ने गाजी की उपाधि कब धारण की थी? खानवा का जो जब युद्ध हुआ था, खानवा के युद्ध होने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, खानवा का युद्ध कब हुआ था? तो खानवा का युद्ध 16 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध भी ये बाबर के बीच में हुआ था, बाबर और राणा सांगा के बीच में कब हुआ था? 16 मार्च 1527 को इसमें बाबर की जीत हुई थी और राणा सांगा की हार हुई थी। अच्छा, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो हल्दी घाटी, हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हुआ था, जिसमें अकबर की जीत हुई थी। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, घाघरा का युद्ध कब हुआ था? तो घाघरा का युद्ध 1529 में ईस्वी में हुआ था। किनके बीच में हुआ था? बाबर और अफगान के बीच में, इसमें बाबर की जीत हुई थी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? तो मेरे प्यारे साथियों, चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में हुआ था बाबर और राजपूतों के मध्य में, और चंदेरी के युद्ध में बाबर की जीत हुई थी। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि वुड्स डिस्पैच किस से संबंधित है? तो ये शिक्षा से संबंधित है। अगर हम वुड्स डिस्पैच की बात करें तो वुड्स डिस्पैच आयोग कमीशन भारत में अंग्रेजी सीखने और महिला शिक्षा के प्रसार के उद्देश्य से लाया गया था। तो ये वुड्स डिस्पैच जो है ये भारत में किस के लिए लाया गया था? भारत में अंग्रेजी सीखने और महिला शिक्षा के प्रसार के लिए। वर्ष अठारह सौ चौवन में इस आयोग को सर चार्ल्स वुड की अध्यक्षता में गठित किया गया था। जो वुड डिस्पैच जो है ये किसकी अध्यक्षता में गठित किया गया था? तो ये आपको ध्यान रखना है कि सर चार्ल्स वुड की अध्यक्षता में गठित किया गया। कब गठित किया गया था? वर्ष उन्नीस सौ चौवन में। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। इस प्रणाली के तहत संबंधित निजी स्कूलों को सहायता में अनुदान दिया जाना चाहिए। एक क्वेश्चन पूछा गया था प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत कब हुई थी? ये भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को अपने प्रैक्टिस सेट में कराया था। तो प्रो कबड्डी लीग की जो शुरुआत है ना मेरे प्यारे साथियों, वर्ष 2014 में हुई थी। अगर हम बात करें प्रो कबड्डी लीग की, तो प्रो भारत में प्रो कबड्डी लीग की स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना हो या शुरुआत हो, दोनों एक ही चीज है, कंफ्यूज आपको नहीं होना। तो भारत में प्री कबड्डी लीग की स्थापना वर्ष 2014 में हुई थी।
प्रो कबड्डी लीग 2018 का खिताब किसके द्वारा जीता गया था? तो प्रो कबड्डी लीग 2018 का खिताब बेंगलुरु वुल्फ्स के द्वारा जीता गया था, यह भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, प्रो कबड्डी लीग का आठवां सीजन ये किस टीम ने जीता था? तो प्रो कबड्डी लीग का जो आठवां सीजन जो है ना, दबंग दिल्ली केसी की टीम के द्वारा जीता गया था, ठीक है। अच्छा, प्रो कबड्डी लीग के पहले विजेता कौन थे? तो प्रो कबड्डी लीग के पहले विजेता थे जयपुर पिंक पैंथर्स, ये भी आपको ध्यान रखना है। प्रो कबड्डी लीग के सबसे ज्यादा सीजन किस टीम ने जीते थे? तो प्रो कबड्डी लीग के सबसे ज्यादा जो सीजन जो है ना, पटना पायरेट्स टीम के द्वारा जीते गए हैं। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि पर्युषण पर्व किस धर्म से संबंधित है? तो पर्युषण पर्व जो है ना गाइस, ये जैन धर्म से संबंधित। तो पर्युषण पर्व की अगर हम बात करें तो पर्युषण पर्व का उत्सव जैनियों के दिगंबर संप्रदाय के द्वारा 10 दिनों के लिए आयोजित किया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो पर्युषण पर्व जो उत्सव है ये जैनियों के दिगंबर संप्रदाय के द्वारा 10 दिनों के लिए आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों, मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष 2022 में किसे बनाया गया है? तो देखिए, मैं वर्तमान की बात कर रहा हूं तो मुक्केबाजी संघ के वह जो वर्तमान अध्यक्ष हैं ये हैं अजय सिंह। अजय सिंह जो हैं, अजय सिंह जो हैं ये भारतीय मुक्केबाजी महासंघ वीएफआई के नए अध्यक्ष इन्हें नियुक्त किया गया है। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारतीय मुक्केबाजी महासंघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है, तो मेरे प्यारे साथियों भारतीय मुक्केबाजी महासंघ का जो मुख्यालय जो है ना, ये नई दिल्ली में स्थित है। कहां पर स्थित है? नई दिल्ली में। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसे अखिल भारतीय मुक्केबाजी महासंघ ए आई वी ए के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। एक क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों कि प्रभा अन्ने किस घराने से संबंधित हैं? तो प्रभा अन्ने जो है ना मेरे प्यारे साथियों, ये किराना घराने से संबंधित है। किस घराने से संबंधित है? किराना घराने से। तो प्रभा अन्ने की अगर हम बात करें तो प्रभा अन्ने ये पद्म विभूषण पुरस्कार विजेता 2022 भारतीय शास्त्रीय संगीत से संबंधित हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रभा अन्ने ये किस संगीत से, सॉरी, किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं, किस संगीत से संबंधित, तो शास्त्रीय संगीत से संबंधित हैं। और इन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? तो 2022 में प्रदान किया गया था। और प्रभा अन्ने के नाम 11 पुस्तकों का विवेचन करने का विश्व रिकॉर्ड है, यह भी आपको ध्यान में रखना है। और प्रभा अन्ने को वर्ष 1991 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जो है दिया गया था, यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। प्रभा अन्ने को पद्म, पद्मश्री 1990, पद्म भूषण 2022 और पद्म विभूषण 2022 से सम्मानित किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। सेशन को शेयर कर दीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको ये पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क में मिल जाएगी, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि M P L, M P LADS योजना ये कब शुरू हुई थी? तो एम पी लाड्स जो योजना है ना, वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुई थी। संसद भवन स्थानीय क्षेत्र विकास योजना एम पी एल लाड्स वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में ये योजना जो है शुरू की गई थी।
एक क्वेश्चन था कथक से संबंधित था कि कथक से कौन संबंधित हो। ऑप्शन में रोहित भाटे जो है ना, रोहित भाटे ये कथक से संबंधित थे। कथक तीन अलग अलग रूपों में पाया जाता है जिन्हें घराना कहा जाता है, जिनका नाम शहरों के नाम पर रखा गया है, जहां कथक नृत्य की परंपरा विकसित हुई। उन तीन शहरों के नाम क्या हैं? ये SSC CGL 2023 के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया था। तो इन तीन शहरों के नाम कौन कौन से हैं? जयपुर है, बनारस और लखनऊ। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि शतरंज में सफेद खानों की संख्या कितनी होती है? तो शतरंज में सफेद खानों की संख्या कुल होती है मेरे प्यारे साथियों 16। अच्छा, शतरंज की बिसात पर सफेद वर्ग कितने होते हैं? तो शतरंज की बिसात पर कुल 32 सफेद वर्ग होते हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है। शतरंज बोर्ड में कुल कितने वर्ग होते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों शतरंज बोर्ड में कुल 64 वर्ग होते हैं, ठीक है। आयात आयतों की संख्या जो आपको एक शतरंज बोर्ड पर देखने को मिल सकती है, ये कितनी संख्याएं होती हैं? बारह सौ छियानवे होती है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अदिति अशोक ये किस खेल से संबंधित है? ये आपके SSC CGL के एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन 2017 में। तो अदिति अशोक का संबंध जो है ना गोल्फ खेल से, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। तो ये सारे ही फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था एमजी जब एच टू एस ओ फोर से क्रिया कर, करता है तो कौन सी गैस निकलती है? तो मेरे प्यारे साथियों जब एमजी जब H two S O four से क्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस जो है ये निकलती है। मैग्नीशियम तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करके मैग्नीशियम सल्फेट बनाता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। कॉपर धातु H2 gas को H, H two S O four के रूप में विस्थापित नहीं करेगी, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? चुनाव में भाग लेना ये एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। देखिए स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। तो मौलिक कर्तव्यों को संविधान के किस समिति के द्वारा जोड़ा गया था? अगर आपसे ये प्रश्न पूछ लिया जाए तो स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा जोड़ा गया था। भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में है? यह भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है पेपर में। तो भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों का जो उल्लेख है ना अनुच्छेद इक्यावन ए में है, यह भी आपको ध्यान रखना है। मौलिक कर्तव्य प्रकृति में गैर न्यायिक हैं। मौलिक कर्तव्य प्रकृति में क्या है? गैर न्यायिक है, यह भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्यों का जो विचार है ना ये रूसी संविधान से लिया गया, तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था, तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। अच्छा, भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो भारतीय संविधान में मेरे प्यारे साथियों कुल, कुल 11 मौलिक कर्तव्य हैं। तो ये सारे फैक्ट ही आपको ध्यान में रखने हैं।
सो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ऑस्ट्रेलिया में आने वाले चक्रवात को किस नाम से जानते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, ऑस्ट्रेलिया में आने वाले चक्रवात को विली विलेज के नाम से जाने जानते हैं, विली विलेज के नाम से जाना जाता है। पश्चिमी आ, अगर देखिए क्वेश्चन जो थोड़ा सा घुमाकर भी आपसे पूछा जा सकता है, आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का नाम क्या है? तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का नाम है मेरे प्यारे साथियों वाइली विलेज। ठीक है, चक्रवात को दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। फिलीपींस में इसे किस नाम से जाना जाता है? टाइफून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चक्रवातों को तूफान कहा जाता है। चक्रवातों को क्या कहा जाता है? तूफान कहा जाता है। अच्छा, थाईलैंड देश में चक्रवात को क्या नाम दिया गया था? थाईलैंड देश में चक्रवात को अफन नाम दिया गया था। क्या नाम दिया गया था? अफन नाम दिया गया था। देखिए ये क्वेश्चन आपके SSC CGL 2017 में प्रश्न पूछा गया था कि चीन सागर में, चीन सागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को क्या नाम दिया गया है? टाइफून नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? टाइफून। अटलांटिक उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को हेरिकेन कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन एसएससी जेई 2019 में पूछा गया था कि अटलांटिक में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को क्या कहा जाता है? तो अटलांटिक उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को क्या कहा जाता है? हरिकेन कहा जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना में एक साल में कितने रुपए मिलते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना में एक साल में कुल छह हजार रुपए मिलते हैं। कितने मिलते हैं? छह हजार रुपए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में लाभार्थी किसानों को छह हजार रुपए दिए जाते हैं एवं इस योजना में चार हजार रुपए दो समान किस्तों में दिए जाते हैं, जिसमें किसानों को कुल दस हजार रुपए प्राप्त होते हैं। यह योजना 26 सितंबर 2020 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा शुरू की गई थी। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान को वर्ष 2019 में उत्तर प्रदेश में गोरखपुर से प्रारंभ किया गया था। अगर आपसे पूछ लिया जाए पेपर में कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना ये उत्तर प्रदेश में किस राज्य से प्रारंभ की गई थी, तो मेरे प्यारे साथियों ये गोरखपुर राज्य से प्रारंभ की गई थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। कब प्रारंभ की गई थी? वर्ष 2019 में। केंद्रीय बजट 2022-23 में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान के लिए कुल कितने राशि, कितने करोड़ राशि आवंटित की गई है? अड़सठ हजार करोड़ रुपए जो है वो आवंटित की गई है। तो ये सारे ही फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों कि चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। भारत के निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? तो मेरे प्यारे साथियों भारत के निर्वाचन आयोग का गठन 25 जनवरी 1950 को हुआ था। तो ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न को थोड़ा घुमाकर भी पेपर में पूछा जा सकता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अच्छा, चुनाव आयोग के पहले कार्यकारी कौन थे? तो चुनाव आयोग के पहले कार्यकारी थे मेरे प्यारे साथियों सुकुमार सेन। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आयोग का उद्देश्य निम्न पदों के चुनाव का संचालन करना है।
भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति, संसद, राज्य विधानसभाएं, विधान परिषदें। अच्छा, चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मेरे प्यारे साथियों, चुनाव आयोग का जो मुख्यालय है ना, ये नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। ये भी आपको ध्यान रखना है। श्री राजीव कुमार ने भारत के 25वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किया है, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, केंद्र शासित प्रदेश में झुग्गी बस्तियों की जनसंख्या सबसे ज्यादा है दिल्ली में। धारावी मुंबई महाराष्ट्र भारत में एक स्थान है जिसे एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्तियों में एक माना जाता है। धारावी का क्षेत्रफल 2.1 वर्ग किलोमीटर से अधिक है और इसकी जो जनसंख्या है ना, करीब 10 लाख है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। दो सौ दो लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ छत्तीस किलोमीटर स्क्वायर से अधिक जनसंख्या घनत्व के साथ धारावी विश्व की सबसे घनी आबादी वाले क्षेत्रों में से एक है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। हो सकता है कि मेरा आंसर गलत हो जाए, मुंबई भी हो सकता है। तो ये थे आपके SSC CGL में आज की पहली शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चंस, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहाँ से आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल में पहुँच जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। SSC CGL के 17 सितंबर की द्वितीय पाली में कैसे क्या प्रश्न पूछे गए हैं। तो पहला प्रश्न देखिए पूछा गया था कि खजुराहो नृत्य किस राज्य से संबंधित है। तो मेरे प्यारे साथियों, खजुराहो नृत्य जो है ना, ये मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है, तो मध्य प्रदेश आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें खजुराहो नृत्य की, तो खजुराहो नृत्य जो ये महोत्सव जो है ना, इसका आयोजन मध्य प्रदेश कला परिषद के द्वारा किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए पेपर में कि खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन ये किसके द्वारा किया जाता है, तो मध्य प्रदेश कला परिषद के द्वारा किया जाता है। ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। खजुराहो नृत्य महोत्सव प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाता है। यह उत्सव आमतौर पर फरवरी महीने में मनाया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि खजुराहो नृत्य महोत्सव ये प्रत्येक वर्ष किस महीने में मनाया जाता है, तो ये प्रत्येक वर्ष फरवरी के महीने में मनाया जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। खजुराहो नृत्य उत्सव भारत सरकार द्वारा मध्य प्रदेश कला परिषद के सहयोग से वर्ष 1975 में स्थापित किया गया था। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि खजुराहो नृत्य उत्सव ये इसका, ए, सॉरी, खजुराहो नृत्य उत्सव ये कब स्थापित किया गया था और किसके द्वारा किया गया था, तो ये भारत सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश कला परिषद के सहयोग से वर्ष 1975 में स्थापित किया गया था। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। कुछ मैंने महोत्सव लिए हैं, उनके बारे में जान लीजिए।
जैसे कि नागालैंड के महोत्सव कौन कौन से हैं? हार्नबिल हुआ, मीमकुट हुआ, सिक्रेनी हुआ और आओ लैंग हुआ और मातसी मोंग हुआ। ठीक है, ये आपके नागालैंड के महोत्सव हैं। केरल के महोत्सव की अगर हम बात करें तो केरल के महोत्सव कौन से होते हैं? केरल के महोत्सव ओणम हुआ, जैसे कि त्रिशूर पूरम, अट्टुकल पोंगाला, विशु महोत्सव और मकल मकर विलकू, ये जो महोत्सव है ये केरल के महोत्सव है। ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तमिलनाडु के महोत्सव कौन कौन से हैं? तो तमिलनाडु के महोत्सव मेरे प्यारे साथियों पोंगल हुआ और थिरुवायरू थिरुवायरू महोत्सव ये तमिलनाडु का है और थाई पुसम नृत्य जो है ये भी तमिलनाडु का है और नट्यांजलि नृत्य जो है, नट्यांजलि नृत्य महोत्सव ये भी तमिलनाडु तमिलनाडु का है। महाहम महाम हाम ये भी महोत्सव आपका तमिलनाडु का महोत्सव है। तो ये सभी जो नृत्य हैं, सॉरी ये सभी जो महोत्सव हैं, ये सभी महोत्सव तमिलनाडु के महोत्सव हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, देखिए अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा यार, क्या कर रहे हो आप लोग। 2022 में किस महाराष्ट्र भूषण अवार्ड मिला था? 2022 में किसे महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो 2022 में दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अगर हम 2021 की बात करें तो 2021 में महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया था? आशा भोसले को सम्मानित किया गया था। ये तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार जो है ये कब स्थापित किया गया था, तो मेरे प्यारे साथियों महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार जो है वर्ष 1996 में स्थापित किया गया था। यह महाराष्ट्र सरकार द्वारा जीवन के सभी क्षेत्रों के उल्लेखनीय राज्य निवासियों के उत्कृष्ट प्रयासों और उपलब्धियों को मान्यता देने के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। इसमें देखिए मैं आपको बताना चाहूँ, इसमें एक प्रशस्ति पत्र और रुपए के मौद्रिक पुरस्कार के साथ आता है 10 लाख रुपए। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। तो कहने का मतलब ये सभी फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों, सरोद सम्राट किसे कहा जाता है? तो सरोद सम्राट अमजद अली खान को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? अमजद अली खान। अगर हम अमजद अली खान की बात करें तो अमजद अली खान जो है ना, ये सरोद वादन के क्षेत्र में एक प्रतिष्ठित उस्ताद अमजद अली खान को लोकप्रिय रूप में सरोद सम्राट के रूप में जाना जाता है। सरोद सम्राट के रूप में किसे जाना जाता है? अमजद अली खान को। और अमजद अली खान ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये सरोद वाद्य यंत्र से संबंधित है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सरोद सॉरी अमजद अली खान को वर्ष 2001 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। और अमजद अली खान का जो जन्म है ना, इनका जन्म ग्वालियर में हुआ था, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। अब कुछ मैंने वादक लिए हैं, कौन किससे संबंधित है, जैसे कि संतूर वादक से कौन संबंधित है? पंडित शिव कुमार शर्मा, राहुल शर्मा, तरुण भट्टाचार्य और अभय सोपोरी, ये संतूर वादक से संबंधित हैं। तबला वादक की अगर हम बात करें तो तबला वादक से कौन संबंधित है? उस्ताद जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा, उस्ताद तफू खां, ये तबला वादक से संबंधित हैं। अच्छा, सरोद वादक से कौन संबंधित है? अमजद अली खान, अमजद अली खान बगश, अली अकबर खान, अलाउद्दीन खान, ये तबला वादक, सॉरी ये सरोद वादक से संबंधित है। अच्छा, बांसुरी वादक से कौन संबंधित है? हरिप्रसाद चौरसिया, पारसनाथ, ये बांसुरी वादक से संबंधित है। अच्छा, वीणा वादक से कौन संबंधित है? असद अली खान, जिया मोहिद्दीन डांगर और अयागिरी श्याम सुंदरम, ये वीणा वादक से संबंधित हैं। अच्छा, सितार वादक से कौन संबंधित है? पंडित रविशंकर, शाहिद परवेज खान, बुद्धादित्य मुखर्जी और अनुष्का शंकर, ये सितार वादक से संबंधित है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि इंदिरा पी वी बोरा किस नृत्य से संबंधित हैं? इंदिरा पी वी बोरा जो है ना मेरे प्यारे साथियों, सस्त्रिया नृत्य से संबंधित है। किससे संबंधित है? सस्त्रिया नृत्य से। अगर हम इंदिरा बोरा की बात करें तो इंदिरा बोरा एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशस्ति नृत्यांगना को 2020 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। तो इन्हें वर्ष 2020 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। अब मैंने कुछ नृत्य लिए हैं और राज्य हैं उनके और कौन किससे संबंधित है, जैसे कि भरतनाट्यम, ये किस राज्य का लोक नृत्य है? ये तमिलनाडु का लोक नृत्य है। और भरतनाट्यम से कौन संबंधित है? रुक्मणी देवी अरुंडेल, मल्लिका साराभाई, यामिनी कृष्णमूर्ति, आनंद शंकर जयंत, ये भरतनाट्यम से संबंधित है, ठीक है। अगर हम बात करें कुचिपुड़ी, तो कुचिपुड़ी कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है। कुचिपुड़ी से राजा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, इनका संबंध जो है कुचिपुड़ी से हो जाएगा, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। कथक की अगर हम बात करें तो कथक जो है ये उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है। शंभू महाराज, सितारा देवी, पंडित बिरजू महाराज, ये कथक नृत्य से संबंधित है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। मणिपुरी की अगर हम बात करें तो मणिपुरी नृत्य जो है ये मणिपुर से संबंधित है। और गुरु बिपिन सिंह, राजकुमार सिंहजीत सिंह, चारू सिजा माथुर, इनका संबंध मणिपुर नृत्य से है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं हम कथकली की अगर हम बात करें तो कथकली जो है केरल का लोक नृत्य है। और कलामंडलम रमन कुट्टी नायर, कलामंडलम रमन कुट्टी नायर, इनका संबंध कथकली से। और कलामंडलम गोपी और मदबूर वासुदेवन नायर, इनका संबंध कथकली नृत्य से होगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ओडिसी की अगर हम बात करें तो ओडिसी जो है ये ओडिशा का लोक नृत्य है। इसमें देखिए केलुचरण महापात्रा और सोनल मान सिंह, ये ओडिसी ओडिसी से संबंधित है, ओडिसी लोक नृत्य से, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर मोहिनीअट्टम की अगर हम बात करें तो मोहिनीअट्टम यह केरल का लोक नृत्य है। टी चिन्नामू अम्मा, टी चिन्नामू अम्मा जो हैं और कलामंडलम सुगंधी, कलामंडलम सुगंधी ये मोहिनीअट्टम से संबंधित हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सस्तिया नृत्य की बात करें तो सस्तिया नृत्य असम का लोक नृत्य है। इसमें इंदिरा पीबी बोरा और मरीराम दत्ता मोक्ता, इनका संबंध सस्तिया नृत्य से। तो आज पेपर में इंदिरा पी बोरा से क्वेश्चन पूछा गया था। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत की सबसे ज्यादा हिंदू जनसंख्या कहां पर है? तो 2001 में भारत के हिमाचल प्रदेश में हिंदू आबादी का प्रतिशत जो था वो सबसे अधिक था। 2011 की, 2011 में भारत के हिमाचल प्रदेश में हिंदू आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक था। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? अगर आपसे पूछ लिया पेपर में तो भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला जो राज्य है वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र देश जो है, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र देश का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है, तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। हरियाणा की अगर हम बात करें तो हरियाणा भारत में 18वां सबसे अधिक वाला राज्य है, ठीक है। अखिल भारतीय धर्म जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार भारतीय जनसंख्या का लगभग 14.23% जो है वो इस्लाम का पालन करता है, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पूछा गया था कि खेलो इंडिया 2022 का शुभांकर क्या था? तो मेरे प्यारे साथियों, खेलो इंडिया 2022 का शुभांकर था जीतू बारहसिंगा। कर्नाटक के राज्यपाल श्री टी सी गहलोत और केंद्रीय खेल मंत्री श्री अनुराग सिंह अनुराग सिंह ठाकुर ने 1 अप्रैल 2022 को बेंगलुरु में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 के लोगो, जर्सी, शुभंकर और गान का शुभारंभ किया। अब देखिए यहां पर आपको एक बात और ध्यान में रखना है, अगर आपसे पूछ लिया जाए जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 हुए हैं ये इसका कौन सा संस्करण था, तो ये इसका 2022 में जो आपका खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुआ ये इसका ये इसका पांचवा संस्करण था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में महाराष्ट्र ने 45 स्वर्ण पदक जीते थे, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। विजया खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आधिकारिक शुभांकर था, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एनडीपी पाने के लिए जीडीपी में किसको घटाया जाता है? एनडीपी पाने के लिए जीडीपी में मूल्यह्रास को घटाया जाता है, ठीक है। सकल घरेलू उत्पाद मूल्यह्रास घरेलू उत्पाद एनडीडीपी की अवधारणा का सबसे अच्छा निरूपण है, तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। किसी विशेष किसी विशेष वर्ष के दौरान देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मुद्रा मूल्य को क्या कहा जाता है? सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए पेपर में कि किसी विशेष वर्ष के दौरान देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मुद्रा मूल्य को क्या कहा जाता है? सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है।
उत्पादन लागत पर एनएनपी राष्ट्रीय आय भी कहा जाता है। उत्पादन लागत को क्या कहा जाता है? एनएनपी राष्ट्रीय आय कहा जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। स्थायी लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी राष्ट्रीय आय के बराबर है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। उत्पाद विधि जिसका उपयोग उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के कुल वार्षिक मूल्य की गणना करने के लिए किया जाता है उसे मूल्य वर्धित विधि कहा जाता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आउटपुट विधि के अनुसार जीडीपी की गणना स्थिर कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद कर प्लस सब्सिडी की जाती है। सकल घरेलू उत्पाद एक वर्ष के दौरान देश में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का बाजार मूल्य है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, किस अनुच्छेद से संघ निर्धारित करता है कि राज्य का एक महाधिवक्ता होगा? अनुच्छेद 165 निर्धारित करता है कि राज्य का एक महाधिवक्ता होगा। आर्टिकल 165 आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राज्य का जो महाधिवक्ता होता है ये अपना इस्तीफा किसे सौंपता है, तो देखिए राज्य का महाधिवक्ता जो अपना इस्तीफा है ना, ये संबंधित राज्य के राज्यपाल को सौंपता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। राज्यों के महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यों के महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। भारत के प्रत्येक राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत के प्रत्येक राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इतने ही क्वेश्चन हमको मिले थे जो कि मैंने आप लोगों के सामने शेयर कर दिए हैं, ठीक है। और थर्ड शिफ्ट का भी मैं आपको एनालिसिस कराने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा आप लोग। SSC CGL की 17 सितंबर की तृतीय पाली में कैसे क्या प्रश्न पूछे गए थे, तो अगर आप लोगों को फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो उसे ज्वाइन कर लीजिए। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जल्दी से ज्वाइन करें आप लोग। तो पहला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि झारखंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो मेरे प्यारे साथियों, झारखंड के वर्तमान राज्यपाल हैं संतोष गंगवार। कौन है? संतोष गंगवार। अच्छा, झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? तो मेरे प्यारे साथियों, झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं हेमंत सरोन सेरोन। झारखंड की राजधानी क्या है? तो झारखंड की राजधानी है रांची। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे, तो मेरे प्यारे साथियों, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री थे बाबूलाल मरांडी। अच्छा, झारखंड के पहले राज्यपाल कौन थे? अगर आपसे ये पूछ लिया जाए पेपर में, तो झारखंड के पहले राज्यपाल थे प्रभात कुमार।
अगर आपसे ये पूछ लिया जाए 2000 में झारखंड के गठन के बाद अब तक कितने मुख्यमंत्री के रूप में कितने लोगों ने कार्य किया है अभी तक, तो 2000 में झारखंड के गठन के बाद अब तक कुल 6 लोग जो हैं झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं जिन्होंने अपना अपना कार्य किया है। अब यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान में रखना कि झारखंड को जलप्रपात का शहर भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जलप्रपात का शहर किसे कहा जाता है, तो झारखंड को कहा जाता है। तो ये सारे फैक्ट जो हैं आपको ध्यान में रखने हैं, क्योंकि पेपर में कहीं से भी कुछ भी प्रश्न पे जो है वो पूछा जा सकता है। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मटकी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो मेरे प्यारे साथियों मटकी नृत्य जो है ना ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। अगर हम मटकी नृत्य की बात करें तो मटकी नृत्य जो है ना, मटकी नृत्य रूप मध्य प्रदेश में खाना बदोश जनजातियों के द्वारा विकसित किया गया था। तो मटकी नृत्य ये किनके द्वारा विकसित किया गया था? खाना बदोश जनजातियों के द्वारा। और मालवा का सामुदायिक नृत्य कौन सा है? अगर आपसे पूछ लिया पेपर में कि मालवा का सामुदायिक नृत्य क्या है, तो मालवा का सामुदायिक नृत्य है मटकी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब कुछ मैंने लोक नृत्य लिए हैं, जैसे कि असम का जो लोक नृत्य है वो है बिहू, नागा नृत्य, खेल गोपाल, नट पूजा, महारास, केनो, झुमरा और होमनाई, ये असम के लोक नृत्य हैं। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के लोक नृत्य हैं आडा हुआ, खाड़ा नाच, सेल भदोनी सॉरी सेला भदोनी, मानच, फूलपति और ग्रीड़ा, ये मध्य प्रदेश के लोक नृत्य हैं। बिहार की अगर हम बात करें तो मेरे प्यारे साथियों बिहार के लोक नृत्य हैं बाखो बखैन, सामा चकवा, विदेशिया, जटा जटिन और पनवारिया, ये बिहार के लोक नृत्य हैं। ठीक है, राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान के लोक नृत्य हैं घूमर, चक्री, गणगौर, चंग और कालबेलिया, ये आपके राजस्थान के लोक नृत्य हैं। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट जो है आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, कजरी उत्तर प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो मेरे प्यारे साथियों कजरी उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर जिले में मनाया जाता है। अगर हम कजरी महोत्सव की बात करें तो कजरी महोत्सव का आयोजन मिर्ज़ापुर में उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा किया जाता है, उत्तर प्रदेश के पर्यटन के द्वारा किया जाता है। उत्तर प्रदेश का जो कजरी गीत है ये बारिश के मौसम से संबंधित है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश का जो कजरी गीत है ये किससे संबंधित है, तो ये बारिश के मौसम से संबंधित है।
शॉपिंग फेस्टिवल खरीदारी उत्सव का आयोजन कहाँ पर होता है? तो ये उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा नोएडा में किया जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। वाराणसी में उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा गंगा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि गंगा महोत्सव का आयोजन ये कहाँ पर किया जाता है, वाराणसी में किया जाता है उत्तर प्रदेश पर्यटन के द्वारा। और आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो मेरे प्यारे साथियों, आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन झांसी में उत्तर प्रदेश पर्यटन के द्वारा किया जाता है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। आगरा में उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा ताज महोत्सव का आयोजन किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ताज महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, तो मेरे प्यारे साथियों, ताज महोत्सव का आयोजन आगरा के उत्तर प्रदेश में पर्यटन के द्वारा किया जाता है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, क्योंकि इन्हीं फैक्ट से जो पेपर में प्रश्न पूछे जाते हैं। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार, आप लोग वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। एक क्वेश्चन है कि पूछा गया था, पता नहीं पूछा गया था या नहीं पूछा गया था, कि बाबर के मकबरे पर किसी को कुछ लिखते हुए देखते हैं तो आपको क्या मौलिक कर्तव्य, क्या आपका मौलिक कर्तव्य क्या होगा, ये प्रश्न पूछा गया था। तो अगर आप लोगों को आंसर मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना ये किसने की थी? तो मेरे प्यारे साथियों, विक्रम विश्वविद्यालय की जो स्थापना है ना, राजा धर्मपाल के द्वारा की गई थी। अगर हम विक्रम विश्वविद्यालय की बात करें तो विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना राजा धर्मपाल ने की थी। दूसरी बात, पाल राजवंश ने विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। क्वेश्चन जो घुमाकर भी पूछा जा सकता है कि पाल राजवंश के द्वारा जो है किसकी स्थापना की गई थी, विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। या यह भी पूछा जा सकता है कि विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, उसमें पाल राजवंश भी हो सकता है। ठीक है, विक्रमशिला की स्थापना धर्मपाल ने कौन सी शताब्दी में की थी, यह भी प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है। तो मेरे प्यारे साथियों, विक्रमशिला की स्थापना धर्मपाल ने आठवीं नौवीं शताब्दी ईस्वी में की थी। तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। धर्मपाल नालंदा और विक्रम विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। देखिए जो धर्मपाल थे जो है ना, ये नालंदा और विक्रम विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। विक्रमशिला ये कहाँ पर स्थित है? तो विक्रमशिला जो विश्वविद्यालय जो है ना, ये बिहार के भागलपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित? बिहार के भागलपुर में। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। अगर हम नालंदा विश्वविद्यालय की अगर हम बात करें तो नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण सम्राट कुमार गुप्त ने पांचवी शताब्दी ईस्वी में किया था। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यह महायान बौद्ध धर्म के शिक्षण का प्रमुख केंद्र था, ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए, आपको एक अक्सर एक प्रश्न पेपर में पूछ लिया जाता है कि नालंदा नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला शासक कौन था। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बारहवीं शताब्दी के अंत में आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने जो ये विक्रम जो विश्वविद्यालय था, यानी इस मठ को ध्वस्त कर दिया और भिक्षुओं को मार डाला और मूल्यवान पुस्तकालय को जला दिया। कौन था? बख्तियार खिलजी, नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मेजर ध्यानचंद्र नाम बदला गया है। 2019 में सुलझाया गया बदलाव था कि भारतीय खेल रत्न राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया है। ठीक है, अगर हम हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की अगर हम बात करें तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद का उपनाम क्या है, तो मेरे प्यारे साथियों मेजर ध्यानचंद का उपनाम है मैजिशियन विजार्ड। क्या है? मैजिशियन विजार्ड। अच्छा, ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार पूर्व में गांधी, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का पहला प्राप्तकर्ता कौन था? विश्वनाथन आनंद। कौन था? विश्वनाथन आनंद। ये पूर्व में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जिसका नाम बदल दिया गया, अब कर दिया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ये इसके पहले प्राप्त करता थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है इसकी घोषणा कब की गई थी, तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की जो घोषणा है ना 6 अगस्त 2021 को की गई थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के प्राप्तकर्ता को लगभग 25 लाख राशि जो है तो दी जाती है, 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। और मेजर ध्यानचंद को हॉकी के जादूगर के रूप में भी जाना जाता है, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। देखिए, मेजर ध्यानचंद को 1928, 1932 और 1936 में 3 ओलंपिक स्वर्ण पदक अर्जित करने के अलावा एक ऐसे युग में जहां भारत का हॉकी में वर्चस्व था, असाधारण गोल करने वाले कुशल के लिए जाने जाते थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारत सरकार ने, भारत सरकार ने चंद्र भारत को 1956 में पद्म भूषण के तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान से भी सम्मानित किया है। किन्हें? मेजर ध्यानचंद्र को। ठीक है, मेजर ध्यानचंद्र को 1956 में पद्म भूषण के तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया था। और यहाँ पर आपको एक फैक्ट और ध्यान रखना है कि बजरंग पूनिया जो है, जो है ना, इन-, इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था, जिसका नाम बदलकर कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। ठीक है, हॉकी के महानायक मेजर ध्यानचंद का जन्म कहाँ हुआ था? अगर आपसे ये प्रश्न पूछ लिया जाए तो हॉकी के महानायक मेजर ध्यानचंद का जन्म मेरे प्यारे साथियों इलाहाबाद में हुआ था। तो ये सारे फैक्ट जो हैं आपको ध्यान में रखने हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, अन्नपूर्णा देवी किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो अन्नपूर्णा देवी जो है ना गाइस, ये सुरबहार से संबंधित। किससे संबंधित है? सुरबहार। तो अगर हम अन्नपूर्णा देवी की अगर हम बात करें तो अन्नपूर्णा देवी ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक भारतीय सुरबार वादक थी।
तो ये सुरबाद वादक से संबंधित ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। और इन्हें महर एसेट के पूर्व महाराजा ब्रजनाथ सिंह द्वारा अन्नपूर्णा नाम दिया गया था। इन्हें अन्नपूर्णा नाम किसने दिया था? इन्हें अन्नपूर्णा नाम ब्रजनाथ सिंह के द्वारा दिया गया था। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। और ये महर घराने और मदीना बीबी के संस्थापक अलाउद्दीन खान की बेटी और शिष्या थी, तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। उन्होंने प्रसिद्ध सितार वादक पंडित रविशंकर से शादी की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इन्हें देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जो है इन्हें दिया गया था और 2004 में इन्हें संगीत नाटक अकादमी का सदस्य भी बनाया गया था। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। प्रसिद्ध हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार अन्नपूर्णा देवी का जो निधन है वर्ष 2018 में हो गया है। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिएगा, पूछा गया था कि भारत में जैन कितने हैं? जैनों की कुल संख्या 24 और भारतीय धर्म में कुल 24 तीर्थकर हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। ऋषभ जैन जो थे ये जैन धर्म के पहले तीर्थकर थे। जैन धर्म के पहले तीर्थकर कौन थे? ऋषभ, ऋषभदेव, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और प्राचीन भारत में जैन धर्म चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ज्यादातर फैला था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जैन धर्म के अनुसार कुल कितने प्रवाद थे? तो जैन धर्म के अनुसार कुल 14 प्रवाद है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। पाटलिपुत्र स्थान पर पहली जैन परिषद आयोजित की गई थी। जैन परिषद पहले कहां पर आयोजित की गई थी? तो पहली जैन परिषद जो है ये पाटलिपुत्र स्थान पर आयोजित की गई थी। ये भी प्रश्न पेपर में जो है पूछा जा सकता है। भारत के महाराष्ट्र राज्य में विश्व का सबसे ऊंचा जैन मूर्ति स्थित है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व का सबसे ऊंचा जैन मूर्ति ये कहां पर स्थित है, तो भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। भारत सरकार द्वारा छह धार्मिक समुदायों को अल्पसंख्यक के रूप में अधिसूचित किया गया है। कितने? कुल छह। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उन्नीस सौ तिरानवे में महिला वर्ल्ड कप ये कहां पर हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में महिला वर्ल्ड कप जो है ये इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। और पहला महिला क्रिकेट विश्व कप उन्नीस सौ तिहत्तर में ये इंग्लैंड के द्वारा आयोजित किया गया था। ये भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। टूर्नामेंट राउंड रॉबिन प्रारूप में चार टीमों इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और जमैका के साथ खेला गया था। इंग्लैंड अपने तीनों मैच जीतकर चैंपियन बना, जबकि ऑस्ट्रेलिया दो जीत के साथ उपविजेता रहा था। इसमें महिला क्रिकेट विश्व कप हर चार साल में एक बार आयोजित किया जाता है और वर्तमान चैंपियन इंग्लैंड है, जिसने इंग्लैंड और वेल्स में आयोजित दो हज़ार सत्रह संस्करण जीता है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये था आपका थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन। तो मैंने आपको फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट तीनों के ही क्वेश्चन कराए हैं। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल है उसे ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट दोनों तीनों की पीडीएफ जो है बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पर लिंक पर क्लिक कीजिए, डायरेक्ट आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाएंगे और ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।